अर्निस्ठोय तार मुध्धे पाहारे रेल चला चल। अर्निस्ठोय तार मुध्धे पाहारे रेल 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 चल। बदर पुरे रुद्देशे रलना होएचे, मनेकरा होचे जे काज भालो भाबेई चोल छे, आजेकी पन्नो बाही ट्रेन बदर पुरे रुद्देशे शेखान तेके छारा गोएचे, जुर कदमे चोल छे शेखाने मेरा मोतीर काज, आबों रेल पोच सचल करार काज कोड़ शेखाने जुद्धो कालीन तत परोता है, शेखाने काज चोल छे, रेल पोच मेरा मोतीर शेद जिश्चो टुको आपनेरा देखिने बुद्धो कि अविए जुद्धो नगज जुद्धो कि यद्धो कि अविड़ दोगास लाम्डेंग बदुर्पूर पाहरलाईडनेर जाटिंगा लाम्पूर एबुंग नियू हारांगा जावेर एई जाएगाई अर्थाते एक्षो मिटार रेलाकाई गतो पुचे शेप्रिल शेखाने रेल चल शेखाने बिग्रिंत होए गेछेलो रास्ता बशेजावार कारोने एन ये बडाकेबुल त्रिपूराय जात्रिडा तीब्र अशुबिदा शम्मुकिन होए छे तार पर्थेके आखनो पोट्जूनतो ट्रेन बिरंबोना किन्तु लेगे इरोए छे जोदि ओई एलाकाई मेला मोतीर काज जुद्धकालीन गोतिते चोल छे किन्तु कबे थेके डेल चला चल शाभावी खबे ता निष्टित कोरे बोलते पार्चेना सयों एन ए प्रेले लामडिंग डिविशने डियारेम प्रेम रोंजन कुमार जातिंगा लामपूर एबंग नियो हारांगा जवए शे बोशे जावास थांधेके शड़ाशुर ए विश्रे विश्टा एतो जानाच्छे नामदे प्रोतिनी धी पंकच कुमार दे लामडिंग बदरपूर पाहाल लाइने गतो प्राइब पनरो दिन धरे बंदर होये छे रेल चलाचल विशेश करे जातिंगा लामपूर एबंग नियो हारांगा जाओ जे एलाका रोये छे एलाका आए प्राइए 100 मीटर एलाका बोशे जावार परिप्रिक्षिते आज 25 ए बड़ाको पत्तकाश हो मिजुराम तीपूरा एबंग मिनिपूरे एतिमद्धे खाद्द संखट है तो आरामब होबे ए छड़ा इन्दोनेर अबहाँ प्रिलोक्षित होये त्याई एक त्रे रेल चलाचल विशेश करे शंपूर वावे बड़ाक बातीपूरा मिजुराम म बंदो रखे छे डिमा हासाव जिला प्रसाशन फोले एई आवादेर जे प्रतिवेशी जिलार रहे छे बराक एबंग प्रतिवेशी राज्योगूल रहे छे मिजुराम तीपूरा एबंग मनिपूर एई एक तिमत्दे खाद्द संखट डेखाड़ा शाहबी कारन गतो प् आजके चीनी भुजाई एक विशाल एक ती मालवाही ट्रेन रेक्टाई ती मध्धे एई जाटिंगाल आमपूर क्रस करे छे अबंग रेलेत्र अपे बला हाँच्य जोदियतरा शमय शापक्ख बाया मध्र हने निश्चितर करे बोल छे ना जे एतो तो तर एक थिके ट्रे आर एक खेत्रे देखा गेछे जे एन एप्रेल जुद्धकालीन तत्परताई पच शरायर काजे और रहे छे एबंग खुद सयंग लामडिंगे डियारेम प्रेमरंजन कुमार्तिनी एखाने कैम करे रहे छे एबंग भिविन्नो अफिसार रहे छे एबंग तादेर्थिक त बिद्धोस्त शेए जाएगा अर्थात जाटिंगा लामपूर आबोंग नियो हारांगा जावेर शेए बोशे जावास थान तेके आपने शर शरी विस्ताईत शुनले आमद एफ प्रोतिनी धिर कास तेके जाना गया छे जे शेखाने कीछू जात्री बाखी ट्रेन चला चल इतिमोद्धे शुरू होये छे जोद्यू किन्तु पन्न बाखी जे ट्रेन गुली रोये छे ता किन्तु एकुन पर्जुन तो च आत्री बाखी जे रेल गारी गुली रोये छे शे गुली चलाचो रैखनो पर्जुन तो शुरू होये नी। जेखाने जूर गोतिते चल छे शेखानकार उद्धार काच रास्ता मेरा मोत करे रेल पथ सचल करार काच चल छे शेखाने। विभिन्नो आधिकारिक्रा शेई जाय गाएगी उपस्ते थोये छें। बुदबार जातिंगा लामपुर शेई धाश बिद्धोस तोयला काई। दारिये शाक्खात कर दिये छें। DRM प्रेम रंजन कुमार तीनी बलेचेंचे आज एकटी पन्नो बाही ट्रेन बदरपुरे रुद्धेश्य शेखान तेके छाड़ा होयेचे, किन्तु ट्रेन चला चल कभी थेके शेखाने शाबावी खबे। ता एई मोहुट्टे बला जात्छे ना। आमने शुने ने बो DRM प्रेम रंजन कुमारेर मौन तोबो। क्या इफेक्ट हुआ और अगर इफेक्ट हुआ है तो उसको कैसे हम लोग नलिफाई कर सकते हैं यह हम लोग देख रहे हैं तो गुट्स ट्रेन तो हम लोग अभी फर्दर बहुत धीरे-धीरे चलाएंगे या अभी नहीं ही चलाएंगे एक्स्पेरिमेंटल फेज में ही र जिर्वर हैं और उससे हम लोग लिमिटेड अमाउंट में ला पा रहे हैं एक तो सबसे बड़ा यह प्रॉब्लम कि अगर यह चालू रहता तो हम लोगों को सपोर्ट होता हुआ दूसरा प्रॉब्लम है कि यहां का जो नाचुरल स्वाइल है वह बहुत ही उसकी बेरिंग क अपास्टी और कम हो जाता है तो जो नॉर्मल ट्रैक है वो सिंख करने लगता है यही कारण है कि यहां पर जो हेवी चलाने में हमेशा परिसानी होती है और खास करके बारिस के मौस कि यह स्टोन डस्ट है यह हम लोग पाकुर से लेकर आ रहे हैं पाकुर राजग्राम जो प्रिस्ट वेंग और में थार कंड के बॉर्डर पर वहां से काफी दूर से तो कि इस पूरे एरिया में अच्छे क्वालिटी का पत्थर नहीं है तो हम लोग वहां से लेकर क्या रहे हैं इसलिए इसमें टाइम लग रहा है एक एक रेक आने में 36 घंटे लग जाते हैं लग देखी जाना की हराने का इसका हो रहा है हम लोग सर्वेभी कर रहें हैं बलकि आप देखेंगे कि हम लोग ईस पूरे फ्रमेशन के ऊपर हार्कामरा फिक्स किये हुए हैं सो अब नब कर सकें के बली विजुली नहीं कैमरा से रिकॉर्ड कर रहे हैं लिए और कहीं सेटल्मे बिजास्टर मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं, रिटायर्ड, वो प्रोफेसर चंद्रन भोस, वो जियो टेकनिकल इंजिनेरिंग यानि स्वायल मिकानिक्स के भी एक्सपर्ट हैं, और खास करके वेटीवर ग्रास से स्लोप्स को कैसे प्रोटेक्ट करते हैं, इसके दोलो बात